Five, four, three, two, one. देश की सर्वोच्च पंचायत संसद अब पेपरलेस बनने की ओर अग्रसर है। साइबर युग में संसद और विधानसभा, केंद्र व राज्य सरकारों के मंत्रालयों से लेकर विभिन्न संस्थान अब कागज को छोड़कर डिजिटल की ओर बढ़ रहे हैं। यह शुभ संकेत है। माना जा रहा है संसद के शीतकालीन सत्र से सांसद अपना 80 फीसदी कार्य कागज रहित करने लगेंगे। वैसे भी सूचना प्रौद्योगिकी के दौर में किसी भी संस्था का पेपरलेस हो जाना असंभव नहीं है। देश में संसद से पहले हिमाचल प्रदेश की विधानसभा पाँच साल पहले ही पेपरलेस बन चुकी है। इसके बाद गोवा और अब दिल्ली, हरियाणा समेत दर्जन भर राज्यों की विधानसभाओं में भी शीघ्र ही कागज विहीन कार्य होने लगेगा। हिमाचल प्रदेश विधानसभा में 2014 से ही पेपरलेस काम चल रहा है। पेपरलेस संसद बन जाने से देश भर में सकारात्मक संदेश जाएगा, क्योंकि देश की सर्वोच्च पंचायत यदि पर्यावरण संरक्षण के लिए कागज रहित होगी तो इससे अन्य संस्थाएं व आम नागरिक भी प्रेरित होंगे। इससे कागज बनाने के लिए पेड़ों पर कुल्हाड़ी नहीं चलानी पड़ेगी और जलवायु परिवर्तन के खतरों से जूझ रही पृथ्वी को बचाने में मदद मिलेगी। अनुमान है कि यदि संसद व सभी विधानसभाएं व विधान परिषदें पेपरलेस हो जाएं तो देश के सालाना 200 करोड़ रुपए की भी बचत होगी। संसद को पर्यावरण मित्र बनाने की प्रक्रिया तेजी से चल रही है। संसद के पेपरलेस होने की उम्मीद इसलिए भी बढ़ गई है कि लोकसभा स्पीकर ओम बिरला इस बारे में घोषणा भी कर चुके हैं।
श्री बिरला ने सत्रहवीं लोकसभा के पहले सत्र की समाप्ति के बाद 10 अगस्त 2019 को अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में घोषणा की थी कि संसद के अगले सत्र यानी शीतकालीन सत्र से 80 प्रतिशत सदस्यों ने पेपरलेस काम करने का आश्वासन दिया है। लोकसभा सचिवालय का कामकाज भी शीघ्र पेपरलेस बनाया जाएगा। इससे करोड़ों रुपए की बचत होगी और कागज के उपयोग में भी कमी आएगी। स्पीकर ने यह भी कहा कि उनकी कोशिश होगी कि सत्र शुरू होने के एक महीने के भीतर शत प्रतिशत सदस्य पेपरलेस काम करने लगें। सूचना प्रौद्योगिकी के दौर में संसद को कागज रहित होने से देश भर में सकारात्मक संदेश जाएगा। सभी विधानसभाओं के साथ ही सरकारी महकमों में भी कागज का इस्तेमाल घटेगा। कागज का प्रयोग घट जाने से पेड़ भी बचेंगे। इससे जलवायु परिवर्तन के खतरों से जूझ रही दुनिया को पर्यावरण बचाने में मदद मिलेगी। संसद को लेकर योजना है कि सांसदों के लिए एक ऐप तैयार किया जाएगा। इससे सांसदों को पेपरलेस काम करने में आसानी होगी। संसद को पेपरलेस बनाने की योजना के तहत इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल तरीकों के उपयोग से सदस्यों को हार्ड कॉपियों को पहुँचाने में होने वाली देरी भी नहीं होगी। सांसदों को संसदीय पत्र की ई कॉपी या हार्ड कॉपी प्राप्त करने के लिए विकल्प दिया जाएगा। वैसे यह काम बहुत पहले ही हो जाना चाहिए था, लेकिन अधिकतर सांसद अब भी परंपरागत तरीकों को छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं, जबकि प्रत्येक सांसद को लैपटॉप, स्मार्टफोन समेत इलेक्ट्रॉनिक उपकरण खरीदने के लिए तीन तीन लाख रुपए दिए जाते हैं।
संसद सदस्य चुने जाने के बाद लोकसभा और राज्यसभा सचिवालय सांसदों से ईमेल भी लेते हैं। इसके बावजूद अधिकतर सांसद दस्तावेजों को कागजों में लेते रहे हैं। सोलहवीं लोकसभा के दौरान तब की स्पीकर सुमित्रा महाजन ने भी संसद को पेपरलेस बनाने के प्रयास शुरू कर दिए थे। वर्ष 2015 में उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में देश भर के पीठासीन अधिकारियों के सतहत्तरवें सम्मेलन में जिन दो मुद्दों पर चर्चा की गई, उसमें से एक पर्यावरण के लिहाज से पेपरलेस पार्लियामेंट बनाना भी था। सम्मेलन में सभी ने अधिक से अधिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके पेपरलेस पार्लियामेंट बनाए जाने पर जोर दिया था। बहरहाल, अब संसद के पेपरलेस होने से पर्यावरण का लाभ होगा, पेड़ बचाए जा सकेंगे। इसके अलावा सरकारी खजाने में पैसा भी बचेगा। इसके अन्य फायदों को खुद स्पीकर ओम बिरला भी गिना चुके हैं। उन्होंने कहा कि इससे पैसे की बचत तो होगी ही, महत्वपूर्ण समय की भी बचत होगी। सदस्यों को किसी विधेयक की प्रति या कोई अन्य दस्तावेज पहुंचाने पर अभी काफी ज्यादा पैसा खर्च होता है। उदाहरण देते हुए श्री बिरला ने कहा कि मसलन कोई सदस्य नोएडा में रहता है तो दस्तावेज पहुंचाने के लिए एक डिलीवरी मैन को उनके घर भेजना पड़ता है। इस पर काफी खर्च आता है। कई बार सदस्य शिकायत करते हैं कि विधेयक की प्रति उन्हें देर से मिली। इस कारण वे बिल का अध्ययन नहीं कर सके। पेपरलेस संसद होने से उनकी यह शिकायत दूर हो जाएगी।